मेरे नन्य साथियों से भी आज मैं एक विशेस आगरह करता हूँ बच्चे आप मेरा आगरह मानेंगे ना देखिए मेरा आगरह है कि मैं जो कहता हूँ आप जुरूर करिए एक काम करिए जब थोड़ा समय मिले तो माता पिता से पूछ कर मोबाइल उठाईए और अपने क्या होगा ना कैसे पत्रकार इंटर्यू करते हैं बस वैसा ही इंटर्यू आप कीजिए और आप उनसे सवाल क्या करेंगे मैं आपको सुझाव देता हूँ आप उनसे जुरूर पूछिए कि वो बच्चपन में उनका अरहन सन कैसा था वो कौन से खेल खेलते थे कभी नाट कैसे मनाते थे बहुत से बाते आप उनको पूछ सकते हैं उनको भी 40-50 साल 60 साल पुनानी अपनी जिन्दगी में जाना बहुत आनंद देगा और आपके लिए 40-50 साल पहले का हिंदुस्तान कैसा था आप जहां रहते हैं वो इलाका कैसा था वहां परिश्र कैसा था लोगों के तोर तरीके क्या थे सब चीजें बहुत आसानी से आपको सीखने को मिलेगी जानने को मिलेगी और आप देखें आपको बहुत मजाएगा और परिवार के लिए एक बहुत ही अमुल्य खजाना एक अच्छा वीडियो आल्बम भी बन जाएगा साथियो ये सत्य है कि आत्म कथा या जीवनी आटोबायोग्राफी या बायोग्राफी इतिहास की सच्चाई के निकट जाने के लिए बहुत ही उप्योगी माध्यम होती है आप भी अपने बड़े बुजूरों से बाते करेंगे तो उनके समय की बातों को उनके बच्पन उ की अपने बच्पन के बारे में उस दौर के बारे में अपने घर के बच्चों को बताएं